नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सबों का थिंक सेगमेंट के इस यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 2 पढ़ने वाले हैं। चैप्टर नंबर 1 आपको प्लेलिस्ट में दिख जाएगा, आप वहां जाकर देख लीजिए। हम लोग लगातार ncert की history को सीरीज स्टार्ट किए, उसके बाद ज्योग्राफी पढ़ाएंगे, पॉलिटी पढ़ाएंगे, लाइन बाय लाइन पढ़ रहे हैं। इससे हम लोगों का इंग्लिश भी मजबूत होगा, इसके अलावा इतिहास के बारे में जानकारी भी मिलेगा। तो let us start our today's episode. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हम लोग आज पढ़ने वाले हैं दोस्तों, जो आज का हमारा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा वो होगा from hunting gathering to growing food. किस प्रकार हम लोग दोस्तों हंटर से हम लोग फूड को ग्रो करना सीखें। तो दोस्तों एक नॉर्मल सा ncert का किताब है, इसमें अक्सर इसको इस ट्रेंड में लिखा गया है कि पहले बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं, उसके बाद उसका उत्तर जो है बुक देता है लेकर। तुषार की ट्रेन जर्नी के बारे में समझते हैं पहले। Tushar was going from Delhi to Chennai for his cousin's wedding. Tushar की मतलब कजन के शादी था, तो दिल्ली से चेन्नई जा रहा था वो, और वो ट्रेन से ट्रैवल कर रहे थे। किसी तरह से तुषार जो है मतलब विंडो के सीट पे धक्का मुक्की करके बैठना, एक्सक्यूज करके वो विंडो के सीट पे बैठ गया। उसकी आंखें जो है गरी हुई थी एकदम विंडोज की जो ग्लास पेन्स थे, बाहर की जो दृश्य थे उस पर। As he watched trees and houses fly past, his uncle tapped his shoulder and said, do you know the trains were first used about 150 years ago. Tushar की जैसे नज़रें उस पर गई तो उसके जो अंकल जी थे, जो उन्होंने कहा कि तुमको क्या पता है कि जो ट्रेन को जो है इसका यूज 150 साल पहले हुआ था। तुषार को आश्चर्य लगता है, ठीक है। किस बात का? Tushar wonder when people could not travel quickly from one place to another, did they spend their entire lives wherever they were born? Not quite, ठीक है। अब तुषार के दिमाग में एक प्रश्न जगता है कि यार क्या लोग पहले के टाइम में तो ट्रैवल नहीं करते थे, ठीक है, क्या वो सभी एक ही जगह रहते थे, ठीक है, जहां वो जन्म लिए वहीं पर रहते थे। तो चलिए इस चीज़ के बारे में हम डिटेलिंग करते हैं। खास तो ये story था, आपको डिस्क्राइब करने के लिए, आपको वर्णन करने के लिए बताया गया। अब जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है, the earliest people why were they on the move. जो पहले व्यक्ति थे, जो बहुत पहले एक जमाने के व्यक्ति थे, आखिर वो मूव पर क्यों थे। जैसे कि आपको मैंने पिछले चैप्टर में बताया था कि किस प्रकार से वो हिमालय को क्रॉस करके दूसरे जगह पे पहुंचे थे और दूसरे जगह से कैसे लोग इस सब कंटिनेंट में आए थे, इसके बारे में हम पहला चैप्टर में देखे थे। उसमें यह भी लाइन बताया गया था कि दुर्लभ नहीं था पार करना, लेकिन जो है मुश्किल था। We know about people who lived in the subcontinent as early as 2 million years ago. हमें पता है कि मतलब सबकंटिनेंट में लोग बहुत जमाने से रह रहे हैं, 2 मिलियन ईयर साल से पहले रह रहे हैं, ठीक है। Today we describe them as hunter gatherers, ठीक है। और आजकल हम उसको क्या डिस्क्राइब करते हैं, hunter gatherers. The name comes from the way in which they got their food. ये नाम आसान इसलिए आया, नाम कहाँ से आया, जिस प्रकार से वो भोजन प्राप्त करते थे उसी अकॉर्डिंगली उनका नाम आया।
Generally they hunted wild animals, caught fish, birds, gathered fruits, roots, nuts, seeds, leaves, stalks and eggs. अब यहाँ पर कहानी यह है कि कहा गया line, we know about people who lived in the subcontinent as early as 2 million years ago. 2 million years मतलब के क्लॉज में जो लोग थे उनको हम लोग जानते थे, ठीक है। मतलब उसको हंटर गैदरर कहा जाता था। क्यों ऐसा नाम उनको कहा क्यों गया? क्योंकि जिस प्रकार से वो भोजन प्राप्त करते थे, जनरली वो जानवरों का शिकार किया करते थे, मछलियों को पकड़ा करते थे, पक्षियों को पकड़ कर खाया करते थे, फूड को गैदर किया करते थे, रूट्स, नट्स, सीड, पत्तियां, उसके बाद जो है घास फूसे जो होते थे, जैसे आप वार कहते हैं, अंडे, ये सब वो इकट्ठा किया करते थे। Hunter gatherers moved from place to place, there are many reason for this, ठीक है। देखिए जो हंटर गैदरर था, ठीक है, हंटर गैदरर कहते हैं किसको, आपको पिछले चैप्टर में बताए थे, इस चैप्टर में बता रहे हैं, जो एक जगह से दूसरे जगह घूम घूम कर क्या करते हैं, अपना शिकार वगैरह करते हैं। आखिर वो एक जगह से दूसरे जगह जाते क्यों थे? First, if they had stay at one place for a long time they would have eaten up all available plant animal resources. दोस्तों सीधा सीधा बात यह है कि अगर वो एक ही जगह पे रहते तो वहाँ के आसपास में जितने भी रिसोर्सेस हैं वो सबको खाकर खत्म कर देते। तो उनके पास मजबूरी था कि उनको एक जगह से दूसरे जगह जाना था। Therefore they would have had to go elsewhere in search of food. इसी वजह से उनको एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट होना था फूड के सर्च में। Second, animal move from place to place. देखिए दूसरा बात यह था कि आपसे पूछ सकता है कि भाई फूड गैदरर्स एक जगह से दूसरे जगह क्यों जाते थे, एक क्वेश्चन बन सकता है। इसका उत्तर क्या होगा कि भाई फूड गैदर एक जगह से दूसरे जगह इसलिए जाते थे क्योंकि अगर वो एक जगह के ही सारे रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर लेंगे तो वो खत्म हो जाएगा। दूसरा रीजन ये था कि वो एनिमल जैसे जानवर एक जगह तो स्थिर रहता नहीं, जानवर एक जगह से दूसरे जगह जाता है, मूव प्लेस टू प्लेस, ठीक है। या तो वो अपना भोजन के शिकार में जाता है या उससे जो छोटे तबके के जो शिकार है उसके में जाता है। जैसे मान लीजिए अगर एक आप एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिएगा तो कोई बाज है तो अपने छोटे तबके के स्नेक के शिकार में जाएगा, स्नेक है तो कीड़े मकोड़ों के शिकार में जाएगा। तो इसीलिए वो जगहों से जगह मतलब एक जगह से दूसरे जगह मूव करते थे। In the case of deer and wild cattle in search of grass and leaves. अब अगर डियर की बात करें, हिरन की, और जंगली आप मवेशियों की बात करेंगे तो वो ग्रास और लीव्स के लिए एक जगह से दूसरे जगह, क्योंकि एक ही जगह ग्रास अगर वो खा लेंगे तो फिर वहाँ कुछ बचेगा नहीं, तो उनको सर्वाइव करना मुश्किल होगा। तो इसी वजह से वो एक जगह से दूसरे जगह जाते थे। That is why those who hunted them had to follow their movement. इसीलिए जो भी लोग इस जानवर का शिकार करते थे, पशु पक्षी का शिकार करते थे, उनको एक जगह से दूसरे जगह मजबूरी में जाना पड़ता था, क्योंकि ये जानवर शिफ्ट करते थे, कैटल शिफ्ट करते थे, जिस वजह से उनको भी शिफ्ट करना पड़ता था।
अब आगे बात करते हैं दोस्तों, अब तीसरा रीजन क्या था? देखिए तीसरा रीजन आपको बताया गया, यहाँ ध्यान से सुनिएगा। तीसरा रीजन ये था कि third, plants and trees bear fruit in different season, ठीक है। देखिए जो प्लांट्स होते हैं या ट्रीज होते हैं उसमें हर साल जो है फल नहीं लगते हैं, इसी वजह मतलब जो अलग अलग सीजन में फल लगते हैं। जैसे अगर आप बात कीजिएगा कुछ सीजनरी फल होते हैं और कुछ सीजनरी नहीं होते। So people may have moved from season to season to search of different kinds of plants. इसी वजह से लोग ऋतु मतलब अलग अलग ऋतु में अलग अलग जगह जगह जाया करते थे, ठीक है, ये रीज़न है। चौथा रीज़न है कि people, plants, animals need water to survive. देखिए चाहे आप लोगों की बात करें, पौधों की बात करें या जानवरों की बात करें, सबको जीने के लिए पानी चाहिए। और पानी कहाँ मिलता है? या तो लेक में मिलेगा, या धाराएं जो बहती है उसमें मिलेगा, या नदियों में बहे मिलेगा, ठीक है। देखो कुछ नदियां जो होती है कि मतलब कुछ नदियां जो, या आप समुद्र माफ कीजिएगा लेक्स की बात करें तो पेरनियल होते थे, ठीक है, मतलब जैसे गंगा नदी है, ठीक है, मतलब पूरे साल जिसमें पानी रहता है, ठीक है, उसको पेरनियल रिवर कहते हैं। और कुछ ऐसे रिवर होते हैं जिसमें कुछ सीजनरी वे में पानी आता है, ठीक है। तो अब जाहिर सी बात है, ठीक है, जो लोग people living on their bank would have had to go in search of water during the dry season, winter and summer. देखिए जो लोग आप समझने का प्रयास कीजिए, जो लोग गंगा जी के किनारे रहेंगे तो वो किसी तरह से सर्वाइव कर सकते हैं, है ना, लंबे समय तक। लेकिन फिर भी उनको खाएंगे तो वो मछली मारकर उससे और रिसोर्सेज के लिए उन्हें शिफ्ट करना पड़ेगा, पानी तो मिल जाएगा। लेकिन जो लोगों को पानी नहीं मिलेगा, जो मान लीजिए सीजनरी रिवर के पास रहते हैं, तो गर्मी के मौसम में वो नदी सूख जाती है। जब नदी सूख जाएगी दोस्तों तो उनको दूसरे जगह ऑटोमेटिकली शिफ्ट करना पड़ेगा, ठीक है, और चीज़ों के सर्च में, पानी के भी सर्च में, ठीक है। तो आपको ये बात पता चल गया ना कि हंटर गैदरर जो थे वो क्यों एक जगह से दूसरे जगह शिफ्ट किया करते थे। अब अगला है how do we know about these people. आखिर ये लोग जो शिफ्ट किया करते थे, यहाँ से वहाँ जाते थे, किसी चीज़ की सर्च करते थे, आखिर उनके बारे में हम जानेंगे कैसे? 2 मिलियन साल पहले की बात है, कैसे हम लोगों को आइडिया लगेगा? तो archaeologist have found some of the things hunter gatherers made and used, ठीक है। देखो जो आर्कियोलॉजिस्ट थे, आपको मैंने बताया था जिसको पुरातात्विक विभाग के कहते हैं, उन्होंने कुछ ऐसे चीज़ों को प्राप्त किया है, कुछ ऐसे चीज़ों को खोजा है जो हंटर गैदरर्स उपयोग किया करते थे, ठीक है। It is likely that people made and used tools of stone, wood and bone, of which stone tools have survived best, ठीक है। देखिए पहले के टाइम में क्या था, वो लोग स्टोन टूल्स खोजे, बोन वगैरह बहुत लंबे नहीं चलेगा, वुड की जो चीज़ है वो बहुत लंबा चल सकता है, लेकिन सबसे अधिक चलता है स्टोन वाले, तो उन्होंने स्टोन की खोज की। इन तीनों में अगर बात करें तो स्टोन की टूल्स सबसे अधिक सर्वाइव की।
Some of these stone tools were used to cut meat and bone, scrape bark, ठीक है। देखिए इसमें से कुछ जो स्टोन टूल्स थे वो किसको कट करने में यूज इस्तेमाल होते थे दोस्तों, तो वो दोस्तों इस्तेमाल होते थे आपके, एक मिनट दोस्तों, वो आपके जो मतलब मीट को, मांस को काटने में, हड्डियों को काटने में, ठीक है। और मतलब स्क्रैप बार्क का मतलब हुआ कि जो पेड़ की छाले होती है उसको काटने में। एनिमल के स्किन, हाइट्स मैंने स्किन भी होता है, जैसे अब बाघ हो गया, शेर हो गया, चीता हो गया, उसके जो स्किन को हम हाइट्स कहते हैं, ठीक है, तो उसको काटने में। उसके बाद जो फल होते हैं उसको छोटे छोटे चॉप करने में, ठीक है, जड़ों को चॉप करने में। Some may have been attached to handles of bone wood to make spears and arrows for hunting. देखिए कुछ में बोन्स को अटैच कर दिया जाता ताकि उसको इस्तेमाल कर सके, मतलब कुछ पकड़ कर इस्तेमाल कर सके उसको हंटिंग करने में, ठीक है। अब आगे बात किया जा रहा है कि जो other tools were used to chop wood which was used as fire, ठीक है। देखिए कह रहा अदर टूल्स जो था उसको लकड़ियों को चॉप करने में यूज किया जाता था, छीलने या काटने में किया जाता था, ठीक है, जो फायर वुड के रूप में काम करता था। Wood was also used to make huts and tools. देखिए वुड का इस्तेमाल, लकड़ी का इस्तेमाल जो है दोस्तों झोपड़ी बनाने में भी और उपकरणों को भी बनाने में पुराने समय में किया जाता था, ठीक है, पुराने जमाने में। अब इसमें बगल में कुछ दिया गया उसको समझते हैं। Stone tools may also have been used for left digging the ground to collect edible roots, right stitching cloths made out of animal skin, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर दो स्थिति आपको दिखेगा कि देखिए पहले जो है दोस्तों कि मतलब अब अभी उस समय में तो सुई का आविष्कार था नहीं, तो दो फिगर दिया गया। एक में हो सकता है कि जो जमीन के अंदर में जो कुछ जैसे मूली उली हो गया, अब उस समय कुछ ऐसा उगता होगा इस तरह के जिसमें रूट्स होते होंगे, तो उसको वो मतलब इसके मदद से खोद कर निकाल लेते थे, इस प्रकार के जो टूल्स बनाते रहते थे। इसके इस तरफ जो है मतलब कोई अगर जानवर के खाल से बने हुए चीज़ जो कपड़ा सुखा कर वो बनाते थे उसको स्टिचिंग करने में, उसमें छेद छेद करके उसमें कुछ लगा देते थे, स्टिच करते थे, ठीक है। तो ये दो जगह पे स्टोन टूल्स का भी इस्तेमाल होता था, ठीक है। आखिर ये लोग रहते कहाँ थे, इतना बात तो घुमाया फिराया गया, ठीक है। कह रहे look at map 2 below, ठीक है, मैप देख रहे हैं। All the places marked with the red triangles are sites from which the archaeologist have found evidence of hunter gatherers, ठीक है। देखिए कह रहा है कि आपको यहाँ पर जितने भी रेड ट्रायंगल में जगह दिख रहे हैं वहां पे जो है हंटर गैदरर्स के एविडेंस मिले, सबूत मिले हैं कि यहाँ पर वो थे, ठीक है। और भी जगह पे रहते थे, ठीक है, कुछ ही इसमें दिखाए गए। Many sites were located near source of water such as rivers and lake. और कहा गया जितने भी आपको हंटर गैदरर्स के साइट दिख रहे हैं ना, वो कहीं ना कहीं वो नदियाँ और लेक के पास था। तो पहले हम चेक करते हैं कि कहाँ पर दोस्तों वो ट्रायंगल, रेड ट्रायंगल है। तो सबसे पहले दोस्तों हम रेड ट्रायंगल वाला देखेंगे, क्योंकि हमको ये बोला गया है कि जो रेड ट्रायंगल में है वो हंटर गैदरर्स के है। जैसे BHIMBHETIKA, आप हमें बताइए BHIMBHETIKA कहाँ है। अगर मैं गलत नहीं हूँ, अगर मैं मध्य प्रदेश बोलूँ तो आप सही कीजिएगा कमेंट में, ठीक है। ये रेड ट्रायंगल हम भी बनाते हैं, ठीक है। एक मिनट दोस्तों, ठीक है, ये आपका जो इस तरह से थोड़ा सा इसको बड़ा हो जाएगा क्या, ओ यहाँ पर आप देख रहे हैं जो ये आपका, ये जो रेड ट्रायंगल में देख रहे हैं दोस्तों, ये आपका BHIMBHETIKA है, ठीक है, काफ़ी प्रसिद्ध है, ठीक है। इंटरनेट पे आप सर्च कर लीजिएगा, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइएगा ना, तो मैंने BHIMBHETIKA के बारे में आपको डिटेलिंग बता दिया गया है, BHIMBHETIKA क्यों पॉपुलर है, ठीक है। अब दोस्तों आगे हम धीरे धीरे करते हैं। और ट्रायंगल कहाँ बनाए, एक हुंसगी है दोस्तों, और देखिए जितने भी हैं, ये कृष्णा रिवर है और ये इसकी साइड ट्रिब्यूटरीज है, ठीक है। यहाँ पर एक आपका हंटर गैदरर्स का साइट था। एक दोस्तों एक कुरनौल कैप्स, यहाँ पर भी हंटर गैदरर्स आपको मिल सकते हैं, ठीक है। और ये जो ट्रायंगल वाला जो बनाया गया ना, इसे कहा रहा है कि ये पेलियोलिथिक ओपन हो गया, ठीक है। अगर मैं पेलियोलिथिक साइट बोलूँ तो जो स्टोन एज था, है ना, तो क्योंकि इसमें स्टोन टूल्स यूज हो रहा है तो स्टोन एज ही होगा ना, ठीक है। तो दोस्तों थोड़ा नाम अजीब सा है तो मैं माफ़ी चाहता हूँ अगर मैं कुछ उटपटांग नाम ले लूँ तो, ठीक है। तो मैं आशा करूँगा कि आप ये समझ पा रहे हैं, ठीक है, कि जो हंटर गैदरर्स थे, ठीक है। देखिए यहाँ पर आप इसलिए नहीं आए हैं कि आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अच्छा कर पाएंगे, आप इस किताब को इसलिए पढ़ रहे हैं ताकि आप डीप अंडरस्टैंडिंग ले सकें, ताकि आप जब मेंस की आंसर राइटिंग करें या कुछ ऐसा चीज़ करें तो आप बता सकें कि हंटर गैदरर्स कौन थे, आखिर हंटर गैदरर्स एक जगह से दूसरे जगह क्यों मूव ऑन करते थे, क्या रीज़न था, आखिर मतलब हंटर गैदरर्स किस जगह पे रहते थे, आखिर नदियों के पास वो ज़्यादा प्रेफर क्यों करते थे रहना, पेरनियल रिवर क्या होता है, सीजनल रिवर क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपने पढ़ा है अभी। तो मैं आशा करूंगा कि आप जो है फैक्ट्स के पीछे नहीं भागिए, कंसेप्ट के पीछे भागिए, जो कि ncert पढ़कर हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। देखिए अब आप जैसे कि आप लोगों को पता है, यहाँ तक मैंने बता ही दिया ना, ठीक है। और बहुत सारा है, जैसे जैसे हमें मैप कहेंगे यूज करने के लिए हम करेंगे, अभी फिलहाल के रूप में आगे पढ़ते हैं, ठीक है। देखिए कहा जा रहा है as stone tools were important, people try to find places where good quality stone was easily available. देखो जो प्रिमिटिव लोग थे, अब उन्होंने भाई ये तो समझ में आ गया कि स्टोन टूल्स काफ़ी महत्वपूर्ण थे, तो उन्होंने ये कोशिश किया एक ऐसा जगह ढूंढे जहाँ पर गुड क्वालिटी का क्या मिले, स्टोन आसानी से मिल सके, ठीक है।
यहाँ पर दोस्तों आपको बताया गया कि BHIMBHETIKA जो है वो दोस्तों अभी प्रेजेंटली मध्य प्रदेश में है। This is an old site with caves and rock shelters. ये ओल्ड साइट है जिसमें क्या है, कैप्स है और रॉक शेल्टर्स भी है, ठीक है। People choose this natural caves because they provided shelter from the rain. ये एक नेचुरल कैब है, प्रकृति द्वारा बनाया गया। पुराने समय के लोग इसको इसलिए चूज किए क्योंकि ये रेन से बचाव करते थे, गर्मी और हवा से, ठीक है। This rock shelters are close to the Narmada valley. और ये रॉक शेल्टर किसके क्लोज में था, नर्मदा वैली के क्लोज था। आप देख सकते हैं from here the Narmada river is passing, ये नर्मदा नदी यहाँ से पास कर रही है, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट नदी है ये नर्मदा रिवर, आप बता सकते हैं। इसके पास में एक रेंज भी है, ठीक है, विंध्या रेंज, ठीक है। तो इसी वजह से उन्होंने ये चुना, ठीक है। तो आपको ये ध्यान में रखना पड़ेगा कुछ, ठीक है दोस्तों। तो आगे बढ़ते ही यहाँ पर कुछ लिखा गया है कि rock painting what they tell us. ये रॉक पेंटिंग क्या बोलता है, ठीक है। A painting from rock shelter describe the painting. Many of the caves in which these early people lived have painting on the walls. देखो जो पुराने के समय में जो भी लोग रहते थे उनके वाल पे पेंटिंग क्या रहता था। एक्चुअली हो सकता है वो कुछ रीडिंग करते होंगे, कुछ अपना चीज़ लिखते होंगे, एविडेंस बनाते होंगे। Some of the best example from Madhya Pradesh and southern Uttar Pradesh. This painting show wild animals drawn with great accuracy and skill. कुछ जो है इसमें दोस्तों मध्य प्रदेश और कुछ एग्जाम्पल आपको साउदर्न उत्तर प्रदेश में है, जहाँ पर जानवरों की बहुत सुंदर एक्यूरेसी के साथ, स्किल के साथ तस्वीर बनाई गई, इन सेंस की रॉक पेंटिंग की गई है। तो this is picture you can see, जहाँ पर लोग अक्सर जगह ढूंढ कर रहते थे। अब यहाँ पर एक प्रश्न उठता है कि साइट्स क्या होते हैं, है ना। साइट्स दोस्तों क्या होते हैं, देखिए गौर से। साइट एक ऐसा जगह होता है, sites are places where the remains of things, tools, pots, building etc were found. Sites basically क्या होता है, एक जगह होता है जहाँ पर पुराने समय में जो कुछ टूल्स बच गए थे, लोग जो मर गए उसके बाद जो टूल्स बचे, कुछ पोर्ट्स बच गए, जो उनके द्वारा बनाए गए बिल्डिंग थे वो बच गए, वो मिलता है तो उस जगह को साइट बोला जाता है। These were made, used and left behind by people. जैसे आप एग्जाम्पल मान लो कि अब आप अभी आप रह रहे हो 2023 में, आपने कुछ सबूत बनाया, आज से 50-500 साल बाद जो है आपका भी कोई चीज़ खोजेगा, आप जो इस्तेमाल किएंगे तो आप जहाँ पर रहेंगे आप तो मर जाएंगे, आप जहाँ पर रहेंगे वो हो जाएगा साइट्स, ठीक है। These may be found on the surface of the earth, ये आपका अर्थ के सरफेस पे हो सकता है। बरीड अंडर the अर्थ, पृथ्वी के अंदर हो सकता है, और समटाइम्स इवन अंडर वाटर, और कभी कभी तो आपको पानी के अंदर भी मिल जाएगा। You will learn more about different sites in later chapters. आप नेक्स्ट जो चैप्टर है वहाँ पर आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसे कैसे चीज़ें होती है, ठीक है। अब कह रहा है फाइंड आउट अबाउट फायर, ठीक है। अब फायर के बारे में पता करने की कोशिश आप करो, ठीक है।
Find the Kurnool caves on map number 2। We have seen the Kurnool caves, here we have Kurnool caves. आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मिल जाएगा, ये रहा कुरनूल कैप्स, ठीक है। आप यहाँ पर इसको देखिए, हुंसगी के जस्ट नीचे है कुरनूल कैप्स। अब क्या कहा जा रहा है कुरनूल कैप्स के बारे में, हम ये देख लिए। कहा जा रहा है कि भाई साहब की traces of ash have been found here, मैंने राख का यहाँ सबूत मिला है, एस का सबूत मिला है, ठीक है। This suggest that people were familiar with the use of fire. और यहाँ पर जो कुरनूल जगह है जहाँ राख मिला, एक बात तो सत्य है कि वहाँ के लोग आग से परिचित थे। राख तभी मिल सकता है जब आग उत्पन्न हो, बिना आग के राख नहीं मिल सकता है, मंत्र मारिएगा, ठीक है। Fire could have been used for many things. अब आग को कई तरह से इस्तेमाल किया जा सकता होगा। एज सोर्स ऑफ लाइट, एक तो लाइट के रूप में इस्तेमाल किया जाता होगा, दूसरा मीट को पकाने में, तीसरा जानवरों को भगाने में। इसी वजह से आग को बहुत ज़्यादा प्रायोरिटी दिया गया, ठीक है। अब कुछ चीज़ें समझते हैं, ठीक है। देखिए आर्कियोलॉजिस्ट आपसे पूछ सकता है, एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ सकता है कि एस का एविडेंस सबसे पहले कहाँ मिला, तो आप उत्तर क्या देंगे, कुरनौल जगह पे। और आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ से कुरनौल के बारे में पढ़िए कि कुरनौल है क्या, ठीक है। Archaeologist have been given lengthy name for the time that were studying. They call the earliest period as the Paleolithic. देखिए आर्कियोलॉजिस्ट ने बड़ा सा नाम दे दिए जिसका नाम था अर्लीस्ट पीरियड का Paleolithic. This come from two Greek words, paleo जिसका मतलब ओल्ड होता है, लिथोस का माने स्टोन, ठीक है। लिथोस्फीयर भी जानते हैं आप कि किससे बना है, स्टोन से। तो पैलियोलिथिक का मतलब, पैलियो का मतलब क्या हुआ, पैलियो का मतलब दोस्तों हुआ ओल्ड और लिथोस का माने स्टोन, ठीक है। The name points to the importance of find of stone tools. देखिए अगर आप कहें तो ओल्ड स्टोन एज को आप कह सकते हैं पैलियोलिथिक। और ये कह रहा है the name points to the importance of finds of stone tools. और ये नेम किसको पॉइंट आउट करता है, तो स्टोन टूल्स के बारे में। The Paleolithic period extend from 2 million years ago to about 12,000 years ago. अब ये कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड कर रहा है, तो 2 मिलियन साल पहले से लेकर 12,000 साल तक पहले। This long stretches of time is divided into the lower, middle and upper Paleolithic age. This long span of the time covers 99% of human history. ठीक है, देखिए आपका जो ये देख रहे हैं ना इतिहास, लंबा सा इतिहास जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये लंबा सा जो इतिहास कहाँ से 2 मिलियन ईयर्स एगो अबाउट लेकर 12,000 ईयर्स एगो, ये पूरा का पूरा इसमें तीन भाग में इसको बांटा गया था। एक लोअर था, लोअर स्टोन एज, एक मिडिल था और एक अपर पेलियोलिथिक एज था। ये लगभग मानव इतिहास की 99% चीज़ों को कवर करता है। 1% आगे चल के हम कुछ जानते हैं लेकर, ठीक है। The period when we find environmental changes beginning about 12,000 years ago till about 10,000 years ago is called the Mesolithic period या Mesolithic period। माने जो थोड़ा सा बदलाव होने लगा, इन्वायरमेंटल चेंज हुआ, कब से कब लेकर, 12,000 साल पहले से लेकर 10,000 साल पहले, ठीक है, तक में, तो उसको बोला जाता है मेसोलिथिक यानी मिडिल स्टोन एज, ठीक है।
अब इसमें कुछ वेरिएशन हुआ, क्या हुआ कि वेरिएशन ये हुआ कि stone tools found during this period are generally tiny. उस समय में जो स्टोन टूल्स मिले मेसोलिथिक में वो छोटे थे और इसको माइक्रोलिथ्स भी बोला गया, ठीक है। आपको कहा जाएगा माइक्रोलिथ्स पीरियड या माइक्रोलिथ्स किस में था, आपके ओल्ड स्टोन एज में था या जो मेसोलिथिक पीरियड में था, ठीक है। तो आप कहेंगे मेसोलिथिक में माइक्रो स्टोन क्योंकि उस समय छोटा टूल्स था, ठीक है। Microliths were probably struck on the hand to handles of bones or woods to make tools such as saws and sickles. देखिए क्या किया जाता, माइक्रोलिथ्स को सोज और सिकल्स को बनाने में इस्तेमाल किया जाता था बोन के साथ स्ट्रक करके। At the same time older varieties of tools continue to be in use. उसी समय में पुराने पुराने वैरायटी के जो भी टूल्स थे वो भी लगातार यूज हो रहे थे। अब कह रहा था new stage from about 10,000 years ago, ठीक है। अब कह रहा है जो 10,000 ईयर्स एगो का जो नया एज आया, ठीक है। जैसे पहले आपको मैंने 4 लगभग मिलियन साल मैंने आपको बोला, 2 मिलियन साल लगभग क्या था हमारा, एक मिनट दोस्तों, हाँ हमारा 2 मिलियन साल था। उसके बाद हम 10 पे पहुंचे। 10 में क्या, हम 10,000 ईयर्स एगो में क्या देख रहे हैं कि जो एक नया सिस्टम आया, एक नया जो है मतलब एज आया जिसको न्यूलिथिक बोला जाता है। न्यूलिथिक का मतलब क्या हुआ, न्यूलिथिक का मतलब आप कह सकते हैं नया age. We have also mention the names of some places, you will find the names of many more places in later chapters. Very often we use present day names of the places where people lived in the past because we don't know what they call them. ठीक है, कई ऐसे जगह हैं जो लोग पास्ट में रहते थे, अब उनका क्या नाम उन्होंने दिया ये मुझे नहीं मालूम, ठीक है, या जो आर्कियोलॉजिस्ट थे उनको भी नहीं मालूम कि भाई ये BHIMBHETIKA को क्या कहा करते थे, बट हमने उसको जगह का नाम देकर हमने बोला भाई BHIMBHETIKA में आपको जो है भाई पुराना साइट मिला है, ठीक है। और उसके बाद जो है आपको कुरनौल में दोस्तों क्या मिला है, एसेस मिला है। So we have given the name, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आप डेट को लेकर कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। आपको मैं सारा का सारा चीज़ वन बाय वन करके क्लियर कर रहा हूँ, ठीक है। कह रहा है around 12,000 years ago there were major changes in climate of the world with a shift to relative warm condition. देखिए 12,000 ईयर्स पहले की बात है, लगभग मेजर चेंजेस हुआ क्लाइमेट में वर्ल्ड का, कुछ शिफ्ट हुआ, वार्म कंडीशंस हुआ। Many areas this led to development of grassland, कुछ ऐसे एरियाज हुए जिसमें ग्रासलैंड डेवलपमेंट हुए, ठीक है। This in turn to lead an increase of the number of deers, antelope, goat, sheep and cattle animals that survive on grass. देखिए जैसे कि मौसम में बदलाव हुआ तो ग्रासेस आए, ग्रासलैंड आए, उससे क्या हुआ वहाँ पर के जो जीव जंतु हैं उसमें वृद्धि हुई, ठीक है, जिसमें डियर थे, एंटीलोप थे, जो घास खाने वाले जीव जंतु हैं। Those who hunted these animals now followed them, learning about their food habit and their breeding season, ठीक है। और जो हंट करते थे इसके ब्रीडिंग सीजन, फूड हैबिट्स को समझते गए, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों it is likely to help people to start thinking about herding and rearing these animals themselves. Fishing also become important. और इस प्रकार से देखते देखते वहाँ के लोगों ने इसे पालना भी शुरू कर दिया, कुछ इंपॉर्टेंस लगा, ठीक है, ओके। तो आगे बढ़ते हैं।
आगे कहा जा रहा है the beginning of farming and herding, किस प्रकार से हमने फार्मिंग करना शुरू किया और किस प्रकार से हम लोगों ने जानवरों को पालतू बनाना शुरू किया। इस चैप्टर को, इस चीज़ को हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। Thank you very much for watching this video. Have a good day.